नमस्कार, मैं Yogender sharma आप सभी का स्वागत करता हूँ और आपसे पहले यह निवेदन करता हूँ कि आप इस वीडियो को अंत तक देखें और अगर आपको यह अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो भी आपको समय पर उपलब्ध होती रहे। चलिए विषय पर चलते हैं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में हमारे घर या वास्तु में septic tank की उचित जगह के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। वास्तु में अलग अलग दिशाओं में कहाँ पर septic tank बनाना हमारे लिए उचित, शुभ फलदायी या अशुभ है। हमारे घर में septic tank का गलत निर्माण हमारे जीवन में काफ़ी अशुभता पैदा कर सकता है। इसलिए जब आप घर बनाएं या घर में पहले से ही बने septic tank को उसे वास्तुशास्त्र सम्मत तरीके से ही बनाएं या ठीक करें। चलिए अब इस विषय को हम चार्ट पर देखते हैं। दोस्तों, आपके सामने ये एक चार्ट लगा हुआ है। इसमें के अनुसार आप देखें, अपने प्लॉट को सभी दिशाओं को इसी के अनुसार चारों ओर नौ नौ भागों में विभाजित कर और दिशाओं को लिखकर septic tank की सही जगह का चुनाव करना चाहिए। दोस्तों, चार्ट में आपको पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण और चारों कोण, पूर्व उत्तर कोण, ईशान ईशान कोण, पश्चिम पूरब दक्षिण कोण, आग्नेय कोण, उत्तर पश्चिम कोण, वायव कोण, दक्षिण पश्चिम कोण, नैऋत्य कोण और बीच में ब्रह्म का ब्रह्म स्थान का पता चलता है। अब आप देखिए, यह जो हमारा वायव कोण है, यह उत्तर दिशा से अगला और वायव कोण से दो पद आगे जहाँ पर टिक्का निशान लगा हुआ है। किसी भी वास्तु में इस कोण या स्थान पर septic tank बनाना सबसे ज़्यादा शुभकारी है। कुछ विद्वान इस व्यवस्था के अलावा पूर्व आग्नेय कोण के मध्य और आग्नेय कोण से दक्षिण दिशा के मध्य भाग को भी यूज़ करने को बताते हैं, लेकिन जहाँ तक हो सके आप वायव कोण को ही अति उत्तम स्थान माने वह उसी का चयन करें तो अच्छा है। यहाँ पर बनाए गए टैंक से हमें वास्तु द्वारा सभी तरह के शुभ फलों को प्राप्त करने में सहायता मिलती है। दोस्तों, इसके अलावा अगर हमारा septic tank गलत जगह में है या अलग अलग दिशाओं में कोनों में है तो क्या शुभ अशुभ फल प्रदान प्राप्त हो सकते हैं, उसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले उत्तर दिशा, यह कुबेर की दिशा है। यहाँ पर टैंक का निर्माण हमें आर्थिक तंगी में फंसा सकता है। यह हमारे पास आजीविका के साधनों के द्वारा कम धन की प्राप्ति हो सकती है। इसके बाद north east कॉर्नर, यहाँ हमारी आध्यात्मिक और धर्म के क्षेत्र में रुकावट उत्पन्न होती है। यहाँ पर septic tank का निर्माण हमारे मन को, हमारे मस्तिष्क को दूषित करता है और इससे संबंधित बीमारियाँ हमें प्राप्त हो सकती हैं। हमारे निर्णय लेने की ताकत खत्म होती है, बच्चों की प्रगति रुकती है और हमारे धन धान्य की कमी उत्पन्न होती है। इसके बाद east, पूर्व दिशा, यहाँ पर septic tank का निर्माण हमें मान सम्मान यश कीर्ति में कमी उत्पन्न करता है।
आग्नेय कोण, साउथ east कॉर्नर, यहाँ पर महिलाओं के स्वास्थ्य में दिक्कत आती है और महिलाओं से संबंधित जो बीमारियाँ हैं वह उत्पन्न होती हैं। यह शुक्र की दिशा है, यह अग्नि का स्थान है। यहाँ पर Septic Tank का निर्माण हमें हमारे ऐश्वर्य, सुख सुविधाओं, दुर्घटना और लड़ाई झगड़े को उत्पन्न करता है, इसलिए इस दिशा में Septic Tank बनाने से हमें बचना चाहिए। इसके बाद साउथ दिशा यानी ये दक्षिण दिशा, दक्षिण दिशा यम की दिशा है और मंगल यहाँ के स्वामी हैं। यहाँ पर Septic Tank का निर्माण हमारे पराक्रम में कमी पैदा करता है, हमें वाद विवाद में उलझाता है, संबंध और भूमि में कमी करता है। यहाँ पर गड्ढा होना गलत है, यह हमारी उन्नति को प्रभावित करता है और यहाँ पर दुर्घटना और मृत्यु भय बना रहता है, इसलिए हमें इस दिशा से भी बचना चाहिए। इसके बाद साउथ west कॉर्नर यानी कि नैऋत्य कोण, यहाँ पर गड्ढा होना गलत होता है। यहाँ पर शौचालय का निर्माण करने से मृत्यु भय, हर तरह के धन धान्य में कमी और सुखों में कमी उत्पन्न हो सकती है, इसलिए हमें इस दिशा से, इस कोण से भी सोच Septic Tank बनाने से बचना चाहिए। इसके बाद पश्चिम दिशा, यह शनि की दिशा है और इच्छाओं की पूर्ति की दिशा है। यहाँ पर Septic Tank का निर्माण हर कार्य में रुकावट पैदा करता है या कार्यों को देरी से पूर्ण कराता है। बीच में ब्रह्म स्थान, अगर ब्रह्म स्थान में शौचालय ये Septic Tank का निर्माण किया जाए तो यह भी हमारे लिए गलत है। यहाँ पर Septic Tank बनाने से घर में संतान सुख में कमी आती है, प्रसिद्धि कम होती है और दुर्घटना और मृत्यु का भय बन, बना रहता है या हो सकता है, इसलिए हमें इन दिशाओं से Septic Tank बनाने से बचना चाहिए। वायव दिशा, अगली है वायव दिशा। यह सबसे उत्तम दिशा है क्योंकि यहाँ वायु तत्व की प्रधानता है और यहाँ पर उत्पन्न होने वाली नेगेटिव एनर्जी वायु के सहारे ख़त्म होती रहती है, इसलिए यह अति उत्तम स्थान Septic Tank के लिए है। अब आप जानें कुछ ध्यान रखने वाली बातें। जब भी हम अपना Septic Tank बनवाएं तो Septic Tank कभी भी ज़मीन के स्तर से ऊपर नहीं होना चाहिए और Septic Tank को बनाने के लिए मकान की चार दीवारी से एक दो फीट छोड़कर अलग दीवारों के साथ बनाना चाहिए। Septic Tank का जल निकास पूरब में हो और गंदगी पश्चिम की ओर हो, भूल कर भी जल निकास दक्षिण में ना हो। अतः आप जब भी टैंक बनाएं तो उस पर इन सब नियमों का पालन करें और अपने लिए शुभ फल प्राप्त करें। धन्यवाद।